आज राखी स्पेशल थाली बनाते हैं। बहुत इजी है बनाना, साथ ही में सबको बहुत पसंद आएगी। मीठे में हम खीर बना रहे हैं तो कढ़ाई में आप पहले थोड़ा सा पानी डाल दीजिए, इससे क्या होगा ना, खीर तले पे लगेगी नहीं। अब आपको फुल क्रीम दूध लेना है, मैंने एक किलो फुल क्रीम दूध लिया है। दूध को गर्म होने रखते हैं और यहाँ पे हम डेढ़ मुट्ठी चावल लेंगे। एक किलो दूध के लिए डेढ़ मुट्ठी चावल इनफ रहेगा। इसे एक बार पानी से वॉश करके हम भिगो देंगे, दस मिनट के लिए भिगोना इनफ रहेगा। दूध को यहाँ हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। दूध में हमें सबसे पहले उबाल आने देना है, जब तक फ्लेम हमें हाई रखनी है। जैसे ही दूध में उबाल आ जाए ना, फ्लेम को हम कम कर देंगे। अभी यहाँ पे मैंने थोड़ा सा केसर लिया है, इसमें एक बड़ा चम्मच दूध डाल के इसे हम साइड में रख देंगे। और अब हम इसमें चावल डाल देंगे। चावल का पानी निकाल दिया। अब हमें दूध को पकाना है, जब तक कि दूध 75% नहीं रह जाता तब तक हमें दूध को यहाँ पे पकाना है। जब दूध आपको लगे ना थोड़ा सा पक चुका है, थोड़ा सा ये रिड्यूस हो गया है, तब हम इसमें क्या करेंगे, जो केसर वाला दूध है ना वो भी हम डाल देंगे और इसे मिक्स करते हुए तब तक पकाना है जब तक कि चावल अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता, तब तक कि ये आधी नहीं हो जाती है। और आपको चीनी कब डालनी होती है, जब चावल पक जाता है। तो अभी हम इसे पकने देंगे जब तक कि चावल कुक नहीं हो जाता। तो जब तक खीर पक रही है, यहाँ पे ग्रेवी के लिए मैंने दो टमाटर, हरी मिर्ची, अदरक, दो बड़े चम्मच मेलन सीड, दो बड़े चम्मच काजू लिए हैं। ये हम paneer ki sabji के लिए ग्रेवी बना रहे हैं। अब एक चम्मच तेल में आपको कुछ कुटे खड़े मसाले, जो ग्रेवी के लिए हमने सामान लिया है वो सारा डाल देंगे। बस मिक्स करना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी डालेंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और कवर करके इसे पकने देंगे जब तक कि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते। चलिए ग्रेवी पक रही है, यहाँ पे खीर भी अच्छे से, मतलब इसका जो चावल है वो पक चुका है। अब इसमें one fourth cup plus one tablespoon मैंने चीनी डाली है, बादाम डाल दिए, पिस्ता डाल दिया और आठ से दस इलायची को कूट के मैंने उसका पाउडर भी डाल दिया है। मिक्स कर देंगे। जैसे आप चीनी डालोगे ना, खीर थोड़ी आपको पतली लगेगी, पर आपको कम फ्लेम पे इसे चलाते रहना है जब तक कि ये अच्छे से घुट नहीं जाती। अभी आप देख सकते हो खीर काफ़ी अच्छे से थिक हो चुकी है और जैसे ये ठंडी होएगी ना, ये और थिक हो जाएगी। तो आपको इसे अभी एकदम ज़्यादा थिक नहीं करना है, हल्का सा पतला रहेगा ना तो आप जब इसे खाना चाहोगे ना तब ये एकदम अच्छे से थिक हो जाएगी। तो यहाँ पे खीर हमारी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। चलिए इसे हम रख देते हैं साइड में। टमाटर भी बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं, आपको देखने से आइडिया लग जाएगा। अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को तो बंद कर देंगे और टमाटर का जो छिलका है ना इसे हम निकाल देंगे और बाकी को ठंडा करके हमें मिक्सर में पीस लेना है। टमाटर के छिलके अच्छे से पीसने में नहीं आते हैं तो मेक श्योर करिए कि आप सारे टमाटर का छिलका निकाल दीजिए, इसको अच्छे से ठंडा कीजिए और फिर मिक्सर में पीस लीजिए। चलिए जब तक वो ठंडा होता है, मिक्स वेज के लिए मैंने यहाँ पे गाजर, बीन्स और आलू लिए हैं। टोटल मैंने डेढ़ कप यहाँ पे सब्जी ली है। दो बड़े चम्मच मैंने तेल गरम होने रखा है। आप चाहें तो सब्जियों को डीप फ्राई भी कर सकते हो। मैं इस तरीके से पका रही हूँ। अब मैंने क्या किया है, तेल में सबसे पहले हम ना आलू डाल देंगे और आलू को फ्राई करेंगे जब तक कि आलू 40 टू 50 परसेंट फ्राई नहीं हो जाते, क्योंकि सबसे ज़्यादा टाइम आलू को ही पकने में लगता है। जब आलू अच्छे से फ्राई हो जाए ना, अच्छे से इस पर ब्राउन कलर आ गया है। अब हमने फ्लेम को थोड़ा सा कम कर दिया है। इसमें गाजर और जो बीन्स है वो भी डाल देंगे और इसे भी हम पका लेंगे। इसे बस एक से दो मिनट पकाना है, ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये बाद में अपने आप पक जाएंगे। फिर एक शिमला मिर्ची डाल दी है, इसे भी बस डाल के मिक्स करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, सब्जियों को थोड़ा सा साइड में कर दीजिए। और यहाँ पे मैंने ये आठ से दस पीसेस पनीर के लिए हैं। पनीर को भी हम ऑयल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसके ऊपर हल्की सी एक कोटिंग आ जाएगी ना, बस उतना ही हमें फ्राई करना है, उससे ज़्यादा पनीर को हमें फ्राई नहीं करना है। तो यहाँ पे सारी सब्जियाँ बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और सब्जियों को साइड में रख देंगे। आप चाहे तो निकाल लीजिए, अभी मैं इसे थोड़ी सी देर ऐसे रख रही हूँ ताकि जो थोड़ी बहुत सब्जी है वो भाप में पक जाए। अब हम दाल तड़का बनाएंगे। उसके लिए वन फोर्थ कप तुअर दाल, उसमें एक बड़ा चम्मच मूंग दाल ली है। अच्छे से इसे दो तीन बार वॉश करके आधे घंटे के लिए हम भिगो देंगे। और उसी के साथ एक कप मैंने बासमती चावल लिया है, इसे भी हम अच्छे से वॉश कर लेंगे और उसके बाद आधे घंटे के लिए चावल को हम भिगो देंगे। आधा घंटा भिगोना एकदम इनफ रहेगा। दाल बिल्कुल अच्छे से भीग चुकी है क्योंकि दाल को मैंने पहले ही भिगो दिया था। इसे कुकर में डालेंगे, साथ ही में पानी, नमक और हल्दी डाल के दो से तीन विसल आने तक हम इसे पका लेंगे। आप चाहे तो कम फ्लेम पे दो विसल ले लीजिए, दाल बिल्कुल अच्छे से पक जाएगी। यहाँ पे चावल के लिए भी पानी उबल चुका है, इसमें हम चावल डाल देंगे, साथ ही में नमक और एक चम्मच घी डालेंगे और चावल को हमें 80 परसेंट तक पका लेना है। पुलाव जब भी बनाओ तो 100 परसेंट चावल को कुक नहीं करना होता है, 80 परसेंट चावल पक जाए तब हम इसे निकाल के इस पर एक चम्मच घी डाल देंगे ताकि चावल स्टिक नहीं हो। अब चलिए सबसे पहले paneer ki sabji बनाते हैं। एक चम्मच तेल में एक चम्मच मैंने बटर लिया है, हल्का सा गर्म हो जाए तो दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच कसूरी मेथी मिक्स कर लेंगे। मसाले जले नहीं, उसके लिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा यहाँ पे पानी डाल दीजिए और मसाले को एक मिनट तक आपको इसी तरीके से पका लेना है जब तक कि मसाला तेल नहीं छोड़ देता। जब मसाला अच्छे से पक जाए तो जो पेस्ट हमने बनाया था ना टमाटर काजू मेलन सीड्स वाला, वो डालेंगे, मिक्स करेंगे। मिक्सर जार में थोड़ा सा पेस्ट लगा हुआ रह गया तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल के वो भी हमने यहाँ पे डाल दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा नमक। नमक हमने सब्जियों को पकाते टाइम भी डाला था तो नमक आपको देख के डालना है। मिक्स कर देंगे और इसे एक मिनट ऐसे ही पकने देंगे। फिर मैं इसमें दो चम्मच डाल रही हूँ पनीर मसाला। आपके पास कोई भी पनीर की सब्ज़ी का मसाला है ना, आप वो यहाँ पे डाल सकते हो, नहीं तो एक चम्मच किचन किंग मसाला डाल दीजिए और ग्रेवी को ऑयल रिलीज़ होने तक पका लेंगे। फिर इसमें 200 ग्राम हम पनीर डाल देंगे। पनीर डाल के बस आपको मिक्स करना है। अब आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उस हिसाब से यहाँ पे पानी डाल सकते हो। मैं यहाँ पे पहले आधा चम्मच कसूरी मेथी डाल रही हूँ, आधा चम्मच ही मैंने गरम मसाला डाला है और वन फोर्थ कप ही मैंने पानी डाला। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा पानी भी यहाँ पे डाल सकते हो। मिक्स कर देंगे और आप कवर करके इसे दो से तीन मिनट और पकने देंगे या जब तक कि ये ऑयल रिलीज़ ना कर दे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सब्जी ने काफ़ी अच्छे से ऑयल रिलीज़ कर दिया है। हरा धनिया डालेंगे, मिक्स करेंगे और यहाँ पे ही हमारी बहुत ही टेस्टी paneer ki sabji तैयार है। और हाँ, ये वाली पूरी थाली हम बिना प्याज और लहसुन के बना रहे हैं, ये मैंने स्टार्टिंग में मेंशन नहीं किया था। अब चलिए मिक्स वेज बनाते हैं। एक चम्मच तेल में कुछ कुटे खड़े मसाले, सूखी लाल मिर्ची, जीरा डाल दिया है, एक हरी मिर्ची, वन फोर चम्मच अदरक डाल दिया क्रश करके, उसे हम मिक्स करते हुए तीस से चालीस सेकेंड पका लेंगे।
फिर मैं यहाँ पे कुक टमाटो पेस्ट डाल रही हूँ वन फोर्थ कप। ये पेस्ट कैसे बनाते हैं इसका वीडियो ऑलरेडी मैंने शेयर कर रखा है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये पेस्ट आपकी बहुत हेल्प करता है जब आपको बहुत ज़्यादा काम रहता है। ये पेस्ट ऑलरेडी पका हुआ है, जस्ट हमें इसे मिक्स करना है। अब हम इसमें डेढ़ चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच नमक या फिर स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। फिर यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और मसाले को हमें तब तक पकाना है जब तक कि मसाला तेल नहीं छोड़ देता। टमाटर ऑलरेडी पके हुए हैं तो एक से दो मिनट में मसाला बिल्कुल अच्छे से कुक हो जाएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है फिर आपको कुकिंग करने में। अब मैं इसमें तीन बड़े चम्मच भर के मलाई डाल रही हूँ। आप चाहे तो क्रीम भी डाल सकते हो, अगर आप ये नहीं डालना चाहते तो आप दही भी यहाँ पे डाल सकते हो। अच्छे से क्रीम डाल के मिक्स करते हुए इसे एक मिनट के लिए हम पका लेंगे ताकि मलाई का जो कच्चा फ्लेवर है ना वो निकल जाए। फिर हम इसमें एक चम्मच बेसन डालेंगे। मैंने यहाँ पे रोस्टेड बेसन लिया है तो इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। रोस्टेड बेसन डाल के जस्ट हमें मिक्स करते हुए 30 से 40 सेकंड के लिए इस मसाले को पका लेना है। फिर इसमें फ्राई करी हुई सब्जियाँ डाल देंगे, आधा चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे और साथ ही में आपको आधा चम्मच गरम मसाला डाल देना है। गरम मसाले की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हो। अच्छे से मिक्स करते हुए दो मिनट हम इसे ऐसे ही पकने देंगे। बाद में हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और एक मिनट के लिए अब हम इसे हाई फ्लेम पे पकाएंगे ताकि एक्स्ट्रा जो ऑयल है वो रिलीज़ कर दे। अब आप चाहे तो एक्स्ट्रा ऑयल निकाल सकते हो या इसी तरीके से सब्जी को सर्व कर सकते हो। थोड़ा सा मैंने हरा धनिया और डाला है। तो यहाँ पे ये हमारी ड्राई मिक्स वेज भी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है, जो भी बहुत टेस्टी लगती है। अब चलिए दाल तड़का बना लेते हैं। उसके लिए आपको घी लेना है। हमेशा दाल घी में बनाइए, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। दो बड़े चम्मच मैंने घी गर्म होने रखा है, उसमें हम एक तेज पत्ता डाल देंगे, कुटे हुए खड़े मसाले, आप चाहे तो साबुत खड़े मसाले डाल सकते हो। दो सूखी लाल मिर्ची डाल दी है, आधा चम्मच हमने जीरा डाला है, थोड़ा सा हींग डाल दिया है। जीरा जैसे ही क्रैकल होने लगे वन फोर चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर डाल के मिक्स करना है। फिर इसमें आधा चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक डाल देंगे। इससे क्या होता है ना, अदरक चिपकता नहीं है और अच्छे से कुक भी हो जाता है जब हम पहले हल्दी पाउडर डाल देते हैं। फिर हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच कुक टमाटो पेस्ट। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। ये ऑलरेडी पका हुआ है तो इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ अच्छे से मिक्स कर देना है। फिर इसमें आधा चम्मच जाएगा कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, वन फोर चम्मच से भी कम धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, अच्छे से मिक्स कर देंगे और मसाले को ऑयल रिलीज़ होने तक पकाना है। मसाला तले पे लगे नहीं, इसके लिए थोड़ा सा पानी डाल देंगे और मसाले को बिल्कुल अच्छे से पका लेना है जब तक कि वो ऑयल रिलीज़ ना कर दे। एक से दो मिनट में मसाला बिल्कुल अच्छे से पक जाएगा। अब हम इसमें डाल देंगे उबली हुई दाल और दाल को पहले मसाले के साथ मिक्स करेंगे। उसके बाद आपको दाल जितनी गाढ़ी पतली चाहिए उस हिसाब से आप पानी डाल दीजिए और मिक्स कर देना है। और अभी दाल को हम पाँच से दस मिनट के लिए कम फ्लेम पे पकने देंगे ताकि दाल बिल्कुल अच्छे से घुट जाए। तो दाल जब यहाँ पे अच्छे से पक जाए तब हम इसमें वन फोर चम्मच गरम मसाला डालेंगे, थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल देंगे, दो हरी मिर्ची मैंने स्लिट करके ली है वो डालेंगे, खूब सारा बारीक कटा हरा धनिया डाल देंगे और अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे एक चम्मच घी ऊपर से भी डाल सकते हो। और ये हमारी दाल तड़का बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। ये भी खाने में बहुत टेस्टी लगती है।
अब चलिए वेजिटेबल पुलाव बनाते हैं। थोड़े राइस मैंने प्लेन रखे हैं, थोड़ा का मैंने वेजिटेबल पुलाव बनाया है। तो दो चम्मच घी में एक तेज़पत्ता, कुटे हुए खड़े मसाले, फिर मैंने सात से आठ काजू डाले हैं। काजू को हम हल्का ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। काजू जब हल्का सा फ्राई हो जाए ना, तब हम इसमें ग्रेट किया हुआ अदरक डालेंगे। बिल्कुल थोड़ा सा अदरक डाला है मैंने, वन फोर चम्मच से भी कम डाला है। अदरक डाल के मिक्स कर लेना। उसके बाद सब्जियों में मैंने गाजर और बीन्स ली है, जिसे मैंने सेम साइज़ में कट किया है। इन्हें हम पका लेंगे फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट, क्योंकि सब्जियों का क्रंच रहना चाहिए, ज़्यादा नहीं पकाना है। सब्जियां हल्की सी जब पक जाए तब हम इसमें बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची भी डाल देंगे। आप चाहे तो इसमें पनीर भी डाल सकते हो या और भी जो सब्जी आप डालना चाहें ना, आप इसमें मटर आलू वगैरह भी डाल सकते हो। शिमला मिर्ची डालने के बाद जस्ट हम इसे सिर्फ एक मिनट के लिए पकाएंगे कम फ्लेम पे। उसके बाद आपको क्या करना है, इसमें एक चम्मच डाल दीजिए बिरयानी मसाला। आपके पास किसी भी फ्लेवर का होना, आप वो मतलब किसी भी ब्रांड का होना, आप वो डाल सकते हो। बिरयानी मसाला डालने के बाद बस इसे अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद हम इसमें चावल डाल देंगे। तो मैंने एक कप चावल उबाला था ना, आधे चावल मैंने इसमें डाले हैं, आधे मैंने प्लेन रखे हैं। मसाले में सिर्फ इसमें नमक जाएगा, वन फोर चम्मच से भी कम काली मिर्ची पाउडर। अच्छे से बस इसे मिक्स कर देंगे। देखा कितना झटपट वेजिटेबल पुलाव बनके तैयार हो जाता है और बहुत टेस्टी लगता है। आप चाहे तो डायरेक्ट ये सब कढ़ाई में बना सकते हो, पर उसमें सब्जियां फिर ज़्यादा पक जाती है तो फ्लेवर उतना अच्छा नहीं आता है। हरा धनिया डाल दिया है, मिक्स कर देना है। आप चाहे तो इसमें नींबू का रस भी स्क्वीज़ कर सकते हो अगर आपको पसंद है तो। और यहाँ पे ये हमारा वेजिटेबल पुलाव भी बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। देख सकते हो ना कितना खिला खिला बना है। अब हम स्टार्टर में बना रहे हैं चीज़ बॉल्स। तो मैंने चार उबले हुए आलू लिए हैं, उसमें एक हरी मिर्ची, वन फोर्थ कप मैंने बारीक कटा हरा धनिया, एक चम्मच पिज़्ज़ा सीजनिंग डाली है, आधा चम्मच चाट मसाला, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। चीज़ डालना है तो नमक थोड़ा कम डालना है, वन फोर चम्मच से भी कम काली मिर्ची पाउडर, वन फोर चम्मच मैंने रेड चिली फ्लेक्स डाला है, दो बड़े चम्मच हम यहाँ पे डाल देंगे कॉर्नफ्लोर बाइंडिंग के लिए, और वन फोर्थ कप हम यहाँ पे डाल रहे हैं चीज़। तो मैंने यहाँ पे मोज़रेला डाला है, आप प्रोसेस चीज़ भी यहाँ पे डाल सकते हो। सारी चीज़ों को अच्छे से हम यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। अब स्लरी बनाने के लिए हम दो चम्मच कॉर्नफ्लोर लेंगे, इसमें हम लेंगे दो चम्मच मैदा, साथ ही में बिल्कुल थोड़ा सा नमक और रेड चिली फ्लेक्स, ताकि कोटिंग में भी आपको टेस्ट आए। अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर पानी डाल के इसकी हमें स्लरी तैयार कर लेनी है। वो ना ज़्यादा थिक होनी चाहिए ना ज़्यादा पतली होनी चाहिए, कुछ इस तरीके की स्लरी चाहिए। और ये यहाँ पे मैंने ले लिए हैं ब्रेड क्रम्स, ये मैंने मार्केट वाले लिए हैं, आप घर पे भी बना सकते हो। आलू वाला मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो चुका है। इसकी बॉल्स बनानी है तो हाथों को क्लीन कर लीजिए, पानी का हाथ गीला कीजिए और इस तरीके से बॉल बना के उसको फ्लैट कर लीजिए। बीच में हम थोड़ा सा चीज़ क्यूब डाल रहे हैं। अगर आपको चीज़ ज़्यादा नहीं पसंद है तो आप सारा चीज़ ग्रेट करके आलू में मिक्स कर सकते हो। और इस तरीके से बॉल्स बना लिए हैं। अब बॉल्स को अच्छा सा क्रिस्पी बनाने के लिए इसे पहले हम स्लरी में डिप करेंगे। आप चाहे तो ये प्रोसेस दो बार भी कर सकते हो। स्लरी में डिप करने के बाद हम इसे ब्रेड क्रम्स से कोट कर लेंगे अच्छे से, और एक्स्ट्रा जो ब्रेड क्रम्स है ना उसे हम निकाल लेंगे क्योंकि हमें एक्स्ट्रा ब्रेड क्रम्स नहीं चाहिए। और यहाँ पे ये हमारा चीज़ बॉल्स तैयार हो चुका है। इन्हें आप बना के डीप फ्रीज़र में रख दीजिए। अगर आपको एक दिन पहले भी बना के रखना है तो आप रख सकते हो। तो मैं इसे आधा घंटा के लिए फ्रीज़र में रख रही हूँ। अब यहाँ पे पूड़ी का आटा के लिए गेहूँ के आटे में मैंने अजवाइन नमक डाल दिया है।
मिक्स कर देना है। उसके बाद पानी के साथ हम इसका आटा लगा लेंगे। इसका आटा थोड़ा हार्ड लगता है, रोटी जैसा सॉफ्ट नहीं लगाना होता है। और आटा लगा के 15 से 20 मिनट के लिए आटे को रेस्ट देना है। आटा जब अच्छे से रेस्ट हो जाए तो वापस से एक बार आप आटे को मसल के चिकना कर लीजिए। उसके बाद आप इसके बॉल्स बना लीजिए। तो किसी को पूरी बड़ी पसंद है, किसी को छोटी छोटी पूरी पसंद है, किसी को थोड़ी मोटी पूरी पसंद है, तो जैसे भी आपके घर में पूरी खाते हैं ना उस हिसाब से आप इसके बॉल्स बना लीजिए और हल्का सा तेल लगा के इन्हें बेल लीजिए। इन्हें कभी भी सूखे आटे के साथ नहीं बेलना होता है, थोड़ा सा तेल लगा के बेलोगे ना बहुत ही आराम से बेल जाएगी। यहाँ पे चीज़ बॉल्स भी अच्छे से सेट हो चुके हैं, तेल भी हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। अब हम पहले चीज़ बॉल्स डाल देंगे। डालते टाइम फ्लेम हाई है, जब इस पर हल्का सा ऐसा लगे ना कि कलर आना स्टार्ट हो चुका है तब हम फ्लेम को कम कर देंगे और कम फ्लेम पे इन्हें फ्राई कर लेंगे, क्योंकि इसके अंदर भी हमने चीज़ डाला है तो वो भी मेल्ट होना चाहिए। तो ये आपको कम फ्लेम पे करोगे तभी वो अच्छे से चीज़ मेल्ट होएगा। हाई फ्लेम पे फ्राई कर दिया तो फ्राई तो हो जाएगा बट चीज़ फिर अंदर से मेल्ट नहीं होगा। अच्छा सा कलर जब इस पर आ जाए ना गोल्डन ब्राउन, तब हम इसे निकाल लेंगे और ये बहुत क्रिस्पी बनता है और अंदर से एकदम चीज़ी है। बच्चे से लेके बड़ों सबको बहुत पसंद आता है और एक दिन पहले भी आप बना के रख सकते हो फ्रीज़र में, तो आपको सेम डे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। और अब हम यहाँ पे पूड़ियाँ भी फ्राई कर लेंगे। तो थाली की हमारी सारी चीज़ें तैयार है और बाकी की जो इसमें मैंने रेसिपीज़ डाली है ना वो ऑलरेडी या तो मैं शेयर कर चुकी हूँ या फिर मैं आगे शेयर कर दूँगी, वरना वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता। तो ये है मेरी आज की थाली, I hope आपको पसंद आई होगी।